हेलो दोस्तों, Kamai Ka Adda यूट्यूब चैनल में आप सभी का स्वागत है। आज यहाँ पर हम बात करेंगे दोस्तों nse के कुछ इंडाइसेस के बारे में, जिनके अंदर यहाँ पर रिप्लेसमेंट होने वाली है कुछ कंपनियों के साथ। अभी यहाँ पर ये प्रोसेस क्या है और किस तरीके से कुछ कंपनियों को बेनिफिट मिलने वाला है वो भी यहाँ पर हम डिस्कस करेंगे। देखिए, बहुत से सेक्टर के बारे में यहाँ पर चेंजेस होने वाले हैं, तो इसको ज़रूर अंडरस्टैंडिंग करना है किसी शेयर को किस तरीके से बेनिफिट मिल पाता है। एंड यहाँ पर देखिए, nse के जो इंडेक्स होते हैं वो पूरे सेक्टर को शो करते हैं, जैसे कि फार्मा का इंडेक्स हो गया, डिफेंस का हो गया, फूड इंडस्ट्री का जैसे एफएमजीसी इंडेक्स होता है, आईटी इंडेक्स होता है, मेटल होता है, केमिकल होता है, स्मॉल कैप, ऐसे बहुत से अलग-अलग इंडाइसेस nse के अवेलेबल है। तो उनके अंदर अभी चेंजेस होने वाले हैं। कुछ कंपनियों की किस्मत बदल सकती है, क्योंकि देखिए nse कभी भी किसी भी कंपनी को अपने इंडाइसेस का पार्ट नहीं बना, बना पाती या बनाती नहीं है। क्यों? क्योंकि देखिए क्वालिटी, कोई भी यहाँ पर मुझे बताइए अपने इंडाइसेस का पार्ट बनाने के लिए उसके अंदर खुद ना खुद देखेगा ना, ऐसे ही किसी को भी उठाकर थोड़ी ऐड किया जाएगा। तो चलिए देखते हैं, ज़रूर इन्फॉर्मेशन देखना, जो लोग नए हैं उनके लिए भी और जो पुराने हैं उनको भी पता चलेगा क्या चीज़ें हैं और किस तरीके से फ़ायदा हो सकता है। जैसे यहाँ पर आप पढ़ सकते हो, nse to make replacement of stock in 42 indices, remove Paytm from Nifty next 50। अभी यहाँ पर गलत तो यहाँ पर पेटीएम के साथ हो रहा है। देखिए अब तो आप समझ जाना कि पेटीएम वालों के लिए अच्छी बात नहीं है। अब बात आती है किन के लिए अच्छी बात है, तो देखिए एक बहुत अच्छी कंपनी है जिसकी अभी फ़िलहाल लिस्टिंग हुई है और वो ये डिफेंस सेक्टर में बहुत दिग्गज काम करते हुए नजर आ रही है। उसका नाम है देखिए डी सी एक्स सिस्टम। ये जो कंपनी है जो इसका यहाँ पर रिप्लेसमेंट हुआ है, देखिए D C X system will get an entry into Indian defence index. अभी यहाँ पर डी सी एक्स सिस्टम जो नाम की कंपनी है ये डिफेंस इंडेक्स का पार्ट बन गए, अभी ही लिस्ट हुई है इसकी, तो आप इंप्रूवमेंट तो देखिए, जस्ट नाउ लिस्ट होने के बाद ये कंपनी आगे बढ़ चुकी है। बहुत अच्छी बात है और इस स्टॉक के ऊपर मुझे लगता है कि नज़र रखना चाहिए। क्यों? क्योंकि देखिए इसके अंदर पोटेंशियल अच्छा है और अभी गवर्नमेंट भी बहुत पैसा स्पेंड कर रही है डिफेंस सेक्टर पर, और उसी के साथ यहाँ पर 50% डाउन मिल रहा है ये शेयर, तो नज़र थोड़ा रखिए अपनी बनाकर उस कंपनी पर। एंड बैड यहाँ पर हम कह सकते हैं कि टाटा कॉफ़ी के लिए ये न्यूज़ है। Tata coffee will will be out of Nifty Tata group index. ये एक यहाँ पर हम कह सकते हैं टाटा कॉफ़ी के लिए अच्छी बात नहीं है। एंड अभी क्या कुछ न्यूज़ है मैं आपको बताता हूँ। The National Stock Exchange has announce replacement of stock in total 42 indices including Nifty next 50, Nifty 500, Nifty 100, Nifty 200, mid cap 150, mid cap 100, small cap 50, small cap 100 and small cap 255 on February 17 February की बात, यानी कि आप समझ रहे हैं कि कल ही की न्यूज़ है। एंड अभी यहाँ पर आपको बताता हूँ इसके अंदर कौन से सेक्टर्स आते हैं। तो निफ्टी के जो हेल्थ सेक्टर है, मेटल है, रियलिटी है, मिड स्मॉल फाइनेंस सर्विसेज है, एनर्जी सेक्टर है, हाउसिंग है, इंडियन कंजम्पशन है, इंडियन डिजिटल है, इंडियन मैन्युफैक्चरिंग है, ऐसे मोबिलिटी से रिलेटेड इंडियन डिफेंस सेगमेंट है। ये सभी कंपनियाँ जो यहाँ पर हमें देखने को मिलती है उसके अंदर रिप्लेसमेंट्स यहाँ पर आपको नज़र आएगी। अभी मैं आपको कुछ और कंपनी के नाम बताने वाला हूँ, थोड़ा पेशेंस के साथ नॉलेज को कलेक्ट कीजिए। अभी यहाँ पर ये जो चेंजेस है, this changes will be will come effect effective from March 30 2023। Means ये जो आने वाला अभी नेक्स्ट मंथ है उसके बाद में से आपको ये चेंजेस देखने को मिलेंगे। रीबैलेंसिंग है, हम कहेंगे रिप्लेसमेंट जो हो रहा है उसके हिसाब से। अभी यहाँ पर आप देखेंगे A B B India, Adani Wilmar, इस पर थोड़ा नज़र रखिए। Adani Wilmar, A B B India, Canara Bank, Page Industry and Varun Beverage are going to replace. यहाँ पर देखिए Bandhan Bank, Biocon, Gland Pharma, Mphasis and Paytm. तो आप समझ रहे हैं ये जो ऊपर के स्टॉक मैंने बताए कौन से, यहाँ तक के जो भी ये चार स्टॉक है, चार से ये देखिए चार पांच स्टॉक जो बताए मैंने, ये रिप्लेस होंगे, ये पांच स्टॉक के जगहों पर आ जाएंगे। तो अदानी विल्मर के लिए बहुत अच्छी बात है और ये आप नज़र रख सकते हो इसके ऊपर। And now Bandhan Bank, Biocon, Mphasis, यहाँ पर देखिए with N M D C will included in the Nifty mid cap 50, will A B B and Canara Bank, Page Industry among the with Torrent Pharma will remove from the same indices. तो इस तरीके से यहाँ पर होगा, आप ज़रूर नज़र रख सकते हो। एंड ये जो चीज़ें हैं आप बेनिफिट समझ सकते हैं इसके बारे में क्या क्या है। तो तो सबसे इम्पोर्टेंट बात मैं आपको जो अदानी ग्रुप के स्टॉक के बारे में बताना चाहूँगा, NSE to include Adani Wilmar, Adani Power to few indices from March 31। तो आप समझ रहे हैं कि क्या-क्या चेंजेस हो रहे हैं। जैसे मैंने आपको अभी भी बताया कुछ कंपनियों के बारे में क्या यहाँ पर बदलाव हो रहे हैं और कैसे रिप्लेसमेंट हो रहा है। आपको अभी नज़र रखनी है, थोड़ा अपडेट रहना है। जो मैंने आपको बताया एबीबी जो कंपनीज है या यहाँ पर बंधन बैंक, बायकॉन, एम्फेसिस, ये सभी जो कंपनीज है इन सभी पर नज़र रखना है और क्या-क्या हमें चेंजेस आगे देखने को मिलते हैं उसके यहाँ पर आप डिटेल्स देख सकते हैं। जैसे ये जो आपको देखने को मिल रहा है ABB India, Adani Wilmar, Canara Bank, Page Industry and Varun Beverage are going to replace Bandhan Bank, Biocon, ये यहाँ पर एम्फेसिस और ये जो पेटीएम है, इन सभी के जगहों पर आएंगे और आप यहाँ पर नज़र रख सकते हैं। तो मुझे नहीं लगता कि आपको यहाँ पर जो डिटेल्स है वो सब समझ में आ गए हैं, ऐसा कोई डाउट नहीं होगा। कोई डाउट वगैरह हो तो मुझे पूछना। और अभी यहाँ पर आप फाइनेंस सेक्टर में भी देखेंगे, मणिपुरम फाइनेंस के बारे में भी है, हेल्थ केयर इंस्टीट्यूट भी है, महिंद्रा लाइफ लाइफ यहाँ पर लाइफ स्पेस डेवलपमेंट जो है उनके लिए भी है। ऐसे बहुत से स्टॉक के लिए अच्छी खबरें यहाँ पर दिखाई दे रही है। तो आप ज़रूर इन कंपनियों पर नज़र रखिए अगर आपके पास है तो। Thank you.